Adani Enterprises पर एक बार फिर से नजर डालेंगे, क्योंकि नतीजे आने के बाद उसमें जो एक फिगर आया उसने पूरा का पूरा मूड फिलहाल के लिए सुधार दिया है और इस वक्त दिन के ऊपरी स्तर पर यह शेयर ट्रेड कर रहा है। चार परसेंट के आसपास की मजबूती है। डे लो से अगर हम जोड़ेंगे तो तकरीबन ये शेयर डेढ़ दो सौ रुपये संभल चुका है। मार्जिन का फिगर देखिए, मार्जिन चार दशमलव एक परसेंट से बढ़कर छह दशमलव एक परसेंट का फिगर आया है। और सबसे जो अहम चीज़ है कि घाटे से मुनाफे में आ गई है ये कंपनी। बारह करोड़ रुपए के घाटे के मुकाबले आठ सौ बीस करोड़ रुपए का एक सॉलिड प्रॉफिट दर्ज किया है साल दर साल। ये फिगर है, तीन परसेंट ऊपर आपको ये शेयर दिखेगा। संतोष, अडानी एंटरप्राइजेस कुछ भी कहना, बोलना, कोई राय देना मैं जानता हूं कि बहुत मुश्किल है आजकल एनालिस्ट के लिए, आ, फिर भी आप कोई सलाह शेयर करना चाहेंगे? अगर किसी के पास ये शेयर है, कोई ट्रेडर है, किसी के पास पहले से है, तो आपकी राय क्या होगी अभी?
यस, इस स्टॉक में एक बॉटम फॉर्मेशन की कोशिश की गई थी, थाउजेंड के लेवल से हमको एक बाउंस बैक देखने को मिला था बाईस सौ रुपये से, लेकिन फिर से एक सेकंड राउंड ऑफ सेलिंग देखने को मिली जो करीबन इसमें सोलह सौ रुपये के आसपास जाकर खत्म हो रही है। सोलह सौ आप नोटिस करोगे तो ये स्टॉक सोलह सोलह सौ के नीचे क्लोज नहीं हुआ, हज़ार के आसपास का लो जरूर लगाया था लेकिन सोलह सौ के नीचे ज़्यादा टिका नहीं है, तो उसी लेवल के आसपास ये बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। तो मेरी सलाह रहेगी एक सोलह सौ के लेवल को वॉच कीजिए, वो लेवल के नीचे नहीं जाता है तब तक आप बने रह सकते हो, जिसकी ऑलरेडी है उसको स्टॉप लॉस मान के चलिए। ऊपर में अगर बाउंस बैक आता है तो वही दो हज़ार बाईस सौ का एरिया पहला रेजिस्टेंस का काम करेगा। बाईस सौ के ऊपर निकल जाता है जो प्रीवियस स्विंग हाई लगाया था अभी इसने, तो हमको एक शायद शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है इस काउंटर में, जो इसको अट्ठाईस सौ से उनतीस सौ तक लेके जा सकती है। बट ज़्यादा कुछ कहना इसके लिए मुश्किल है, मेरा नज़र सिर्फ सोलह सौ के लेवल पर है, अगर वो जब तक होल्ड है तब तक थोड़ा सा आप बुलिश व्यू लेके चल सकते हैं।
ठीक है, सोलह सौ का स्तर जब तक बचा हुआ है तब तक आप सुरक्षित हैं। पुलबैक में दो हज़ार बाईस सौ रुपये तक जाने की संभावना है अडानी एंटरप्राइजेस की, और ये बिल्कुल शॉर्ट टर्म व्यू मान सकते हैं। और जो चार्ट्स इंडिकेट कर रहे हैं और अभी जो आंकड़े आ रहे हैं, यानी कि जो नतीजे आ रहे हैं, वहां से काफ़ी उत्साहजनक संकेत फिलहाल दिख रहे हैं।